प्यारे बच्चों, आज हम जानने वाले हैं कम वायु दाब का अक्षेत्र। कागज की एक गेंद बनाइए। अब गेंद को बोतल की मुंह में रखिए और फूंक मारिए। दोबारा से रखिए। आपने देखा कि जो कागज़ की गेंद है वो बोतल में नहीं जा पाती। इसका कारण है कि जब पवन का वेग बढ़ता है तो वहाँ पर वायु दाब कम हो जाता है और बोतल के अंदर दाब जो ज़्यादा है उसके कारण से गेंद बाहर निकल जाती है। एक गतिविधि हम और करते हैं, जानते हैं कम वायु दाब का अक्षेत्र। हम दो गुब्बारे लेते हैं। ध्यान से देखिए, यहाँ पर हमने दो गुब्बारे लिए हैं। दोनों को फुला करके हमने एक रस्सी के सहारे कुछ दूरी पर बांध दिया है। अब दोनों गुब्बारों के बीच फूंक मारिए। देखिए, दोबारा से फूंक मारिए। आप देख सकते हैं गुब्बारों के बीच फूंक मारने से जो हवा का वेग है वो बढ़ता है, जिसके कारण से इन गुब्बारों के बीच वायु दाब कम हो जाता है और गुब्बारों के इस साइड जो है, दोनों साइड वायु दाब जो होता है वो ज़्यादा है, जिसके कारण से गुब्बारे चिपक रहे हैं। दोबारा से देखिए, फूंक मारिए। ये देखिए, दोनों गुब्बारे जो हैं वो बीच में कम वायु दाब होने के कारण से चिपक रहे हैं। अब हम एक गतिविधि और करते हैं। कागज़ की पट्टी लें और इस कागज़ की पट्टी को अपने हाथ में उठाएं। अपने अंगूठे और तर्जनी उंगली के बीच इस प्रकार दबाइए और इस पर फूंक मारिए। फूंक मारने से आप देख रहे होंगे कि कागज़ की पट्टियां ऊपर उठती हैं। तो यहाँ पर भी आप समझ गए होंगे कि फूंक मारने से कागज़ की पट्टी के ऊपर जो है वायु का दाब कम हो जाता है और कागज़ की पट्टी के नीचे वायु दाब ज़्यादा होता है, जिसके कारण से पट्टी जो है वो ऊपर उठती है। तो आपने सुना होगा समाचार पत्रों में, रेडियो में, टीवी में कम वायु दाब क्षेत्र के कारण से जो बादल बनते हैं, बारिश होने की संभावना बढ़ती है। आपने समाचार पत्र, रेडियो, टीवी में भी सुना होगा, जब तेज हवा आती है और हमारे घर की छत को उखाड़ ले जाती है, वो भी कम वायु दाब के कारण होता है। कैसे होता है? जब हवा जो है हमारे घर की छत के ऊपर से गुजरती है तो पवन का वेग बढ़ने के कारण से वहां पर वायु का दाब कम हो जाता है और घरों की जो छत जो है वो नीचे वायु दाब होने, ज़्यादा होने के कारण से ऊपर उड़ जाती है। तो बच्चों, आपने जाना कम वायु दाब का क्षेत्र। धन्यवाद।